Hello everyone, welcome to my channel Deepti Deepam World. So I hope so आपको मज़ा आ रहा होगा मेरे साथ वीडियो एंजॉय करने में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता हो, अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करें। तो आज हम English grammar में पढ़ने जा रहे हैं adverb. adverb क्या होता है? किसी की विशेषता अगर बतलाई जाए, अगर कोई ऐसा चीज़ है, हमने तो नाउन वाउन सब देख लिया कि क्या होता है, लेकिन adverb क्या होता है? adverb वो होता है जैसे कि अब क्या होता है ना कि बोला जाता है कि अगर हम किसी के बारे में कुछ कहना चाहते हैं, उसके गुण को बताना चाहते हैं, तो किसी के गुणों को दर्शाता है यानी विशेषता बतलाता है, उसे हम adverb कहते हैं। जैसे कि हम बोल भी सकते हैं अपनी भाषा में कि you can understand this topic easily, मतलब आप क्या समझ रहे हो इस टॉपिक क्या ईज़िली है। जैसे कि बुक में दिया हुआ है कि एक टीचर अपने बच स्टूडेंट से बोल रही है, you can understand this topic easily, just listen patiently, यानी कि ईज़िली। ये जो हम आज टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत ईजी है और आप उसे पेशेंटली यानी बहुत आराम से समझना, ठीक, धैर्यपूर्वक समझना। तो ये जो मैम बता रही हैं ये सब क्या है, एक वही है ना, गुण है जिसके बारे में मैम बता रही हैं। तो चलिए हम आज इसी पे चर्चा करेंगे। जैसा कि इसमें कहा भी है, रोहन नाम का एक लड़का है, तो मैम बोलते Rohan come here and sit down, why were you absent yesterday, कल तुम अब्सेंट क्यों थे, how can you behave to so carelessly, तुम इस तरह से बिहेव क्यों करते हो, केयरलेसली यानी बिल्कुल अपने ध्यान नहीं देते हो। When you are exam are approaching now I am explaining in the topic, यानी कि मैंने कल एक टॉपिक किया था और एग्ज़ाम आने वाला है, वो था adverb again just for you. अब मैं फिर से adverb को पढ़ाने जा रही हूँ तुम्हारे लिए, ठीक है। I hope you will understand it now. अब तुम इसे समझोगे। मतलब मैम adverb पढ़ाने के लिए जिस दिन पढ़ाई थी एक बच्चे ने एब्सेंट कर दिया था, तो मैम उससे टॉक कर रही है कि आप क्यों नहीं आए थे, अभी एग्ज़ाम आने वाला है। तो चलिए हम इसी तरह से चर्चा करते हैं। तो यहाँ पे बुक में कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, चलिए मैं आपको बुक भी दिखाती हूँ तो आप समझोगे। यहाँ देखिए बुक में कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं। All the underline word are adverb, यानी कि यहाँ पे कुछ जो अंडरलाइन वर्ड्स हैं वो adverb हैं, ठीक है। अब adverb किसे कहा जाता है? An adverb is a word that adds to the meaning of a verb, यानी कि क्रिया में ऐड होके अगर उसका मीनिंग बदल दे उसे हम adverb कहते हैं। इंग्लिश में जो बोल रहा है वो यही कह रहा है कि adverb वह है जो क्रिया में लगकर उसका अर्थ ही बदल दे, उसे हम कहते हैं क्या, Adverb tell us when, where, how, how often someone did something. जैसे कि कब, कहाँ, कैसे, ये सब जो है समथिंग कुछ ऐसे वगैरह वगैरह जो होते हैं वो हमारे adverb कहलाते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे रीड सम मोर एग्जाम्पल्स दिया हुआ है कि क्या दिया हुआ है कि माई, चलिए हमने पहले क्या किया, adverb किसे कहते हैं लिख लेते हैं, कोई बात नहीं। adverb किसे कहा जाता है, तो क्या है, an adverb, an adverb is a word that adds to the meaning. Adverb को हम क्रिया में जोड़ देते हैं तो वह क्या बन जाता है, adverb बन जाता है। क्रिया में अगर शब्द को जोड़ दिया जाए, meaning of a verb now call adverb. जैसे adverbs tells, tells when, where, how, how often something, ये हो गया। अब हम चलिए एक दो एग्जाम्पल, जैसे कि मैंने यहाँ पे दिया भी है कि सम एग्जाम्पल्स, कुछ एग्जाम्पल्स, ठीक है। आज थोड़ा शॉर्टली पढ़ेंगे, मतलब थोड़ा इजी ही टॉपिक पढ़ेंगे। नेक्स्ट में हम इसे इनके मतलब, अ, चेंज करेंगे कि कौन सा adverb ऐड करने से कौन adverb कैसे बनता है। अगर हम एक जैसे कि बैड है तो उसमें क्या लगाएंगे तो adverb बन जाएगा, इस तरह से हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। ये रहा डेफिनेशन, आपने लिख लिया, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ दिया है रीड सम मोर एग्जाम्पल, पढ़ते हैं चलिए। My father went to office early when, यानी, यानी कब, तो क्या बोल रहा है, my father went to office early, सुबह चले गए थे। फिर देखिए डोंट गो आउटसाइड, कहाँ, तो कहाँ जाने के लिए बोला जा रहा है, आउटसाइड, बाहर नहीं जाना है। फिर है ही ड्राइव कार केयरफुली, how, यानी हाउ क्या पूछ रहा है, कैसे बोल रहा है, तो यहाँ पे आंसर किया जा रहा है कि हमें गाड़ी को केयरफुली चलाना चाहिए, ड्राइव करते समय केयरफुल रहना चाहिए। क्या सी समटाइम्स मेक एक्सक्यूजेज, कभी-कभी वो एक्सक्यूजेज मतलब किसी चीज़ को क्रिएट कर देती है, ठीक है, एक्सक्यूज़ की how often. फिर I brush my teeth twice a day, how often, तो कितनी बार, दो बार। How often मतलब कितनी बार, मतलब जस्ट आस्क कर रहा है कितनी बार, how often ऐसे हो गया जैसे कैसे।
वेयर कहाँ, the school bus stop here, यहाँ पे रुकता है। The student are waiting patiently for the bus. Patiently जो है कैसे जो पूछा तो क्या पेशेंटली, मतलब पेशेंस के साथ वो बस का इंतज़ार करता है। This student sorry the bus has arrived now, कब, अभी। फिर this student run fast and board the bus, how कैसे, run fast board the bus. फिर I never rush like this, I always wait for my turn, how often. Rush यानी मैं कभी भी मतलब घाई नहीं करता, मैं आराम से अपने टर्न आने का वेट करता हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या ये बताना चाह रहा है कि हमें अगर इस तरह के टॉपिक दे देता है तो हमें वहाँ पे क्या पुट करना है। जैसे यहाँ पे बोला वेयर, तो हमें ये क्वेश्चन दे दिया होता और पूछता है कि यहाँ पे किसको मतलब हमें लगाना है, तो पता चलेगा कि वो उसको मतलब क्या कहते हैं उसको दर्शा रहा है। जब यहाँ पे पूछा वेन कब, तो अर्ली मतलब सुबह सुबह। यहाँ पे था वेयर आउटसाइड कहाँ, तो हमें उसको अंडरलाइन करने के लिए अगर बोल दी इस टाइप के क्वेश्चन देखिए यहाँ पे तो कर रखा है, तो अंडरलाइन करने के लिए क्या है, तो आप क्या करोगे जी, ये जो साइड में टॉपिक दिया इसके ज़रिए हमें देखना है, ज़रिए इसके ज़रिए हमें देखना है हमें कौन किसके नीचे अंडरलाइन करना है। अब यहाँ पे हाउ था तो केयरफुली, कैसे तो केयरफुली, हाउ ऑफन था तो समटाइम्स, हाउ ऑफन था तो ट्वाइस, वेयर था तो हियर, हाउ मतलब patiently, when now, how fast, how often, never and always. आपको देखना है जो टॉपिक साइड में ब्लैक ब्रैकेट में दिया होगा उसके ज़रिए हमें अंडरलाइन करना है, क्लियर। तो ये चीज़ था, हमें आज थोड़ा सा हमने adverb के बारे में जान लिया इस बुक के ज़रिए। बुक में जिस तरह से शायद किसी के पास ये बुक हो, बच्चों के पास, जो बच्चे इस बुक से फ़िलहाल पढ़ रहे हैं तो उनको तो और अच्छे से समझ में आ गया, नहीं तो grammar ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि जो एक ही बुक हो, ऐसा कुछ नहीं, जिस कितने भी सारे बुक हो बट grammar सेम ही चीज़ होता है, समझाने का समझने का तरीका, भले बुक चेंज हो किसी भी बच्चे का, डोंट वरी, कोई ऐसी पैनिक वाली बात नहीं है। आप किसी भी बुक का, इस बुक का भी अगर आप किसी बुक में लिखोगे तो आपका गलत नहीं होगा, सेम ही सिचुएशन रहता है, बट भले बुक का नाम चेंज हो जो भी हो। तो इसके साथ हमने ये टॉपिक क्लियर कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे, बनाएंगे वर्ब को बनाएं, adverb को बनाएंगे, ओके। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय एंड थैंक यू. और वीडियो पसंद तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, प्लीज़ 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 चैनल को सपोर्ट करें। पहली बार वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।